नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। एक बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए अपडेट है कि allahabaduniversity के जो हॉस्टल्स हैं उसकी कट ऑफ और उसके बारे में डिस्कस करना है कि आपकी कट ऑफ कब आएगी। मान लीजिए जैसे पीजी के बच्चे हैं तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनकी हॉस्टल की लिस्ट कब आएगी। इसके साथ साथ यूजी के भी बच्चे जो डब्ल्यू एच जो मतलब वुमेन्स हॉस्टल की भी कट ऑफ कब आएगी, इसके लिए बहुत लड़कियाँ परेशान हैं। कुछ बच्चे हैं जो बॉयज हॉस्टल के लिए परेशान हैं, तो इसके लिए हम डिस्कस एक होल वीडियो में आपसे करने आए हैं। सबसे पहले आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम पीजी के बच्चों की बात करते हैं, फिर हम यूजी के बच्चों की बात करेंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के पीजीएटी का जो एडमिशन है अभी कुछ दिन पहले तक हो रहा था, अब खत्म हो चुका है, यानी कि अब सीटें पूरी तरीके से फुल हैं। जब प्रवेश भवन से लिस्ट डीएसडब्ल्यू ऑफिस में ट्रांसफ़र की जाएगी, डीएसडब्ल्यू ऑफिस में जब आएगी तभी आपका कट ऑफ बनेगा। इसके लिए आपको कोई अलग से फॉर्म नहीं भरना होगा। इसके लिए अगर आपने हॉस्टल के फॉर्म में यस भरा था, जब आपने पीजी के बच्चों की बात करें जो इसका एंट्रेंस allahabaduniversity ने खुद से लिया था, अगर आपने हॉस्टल के फॉर्म में यस टिक किया था तब आपको छात्रावास अलॉट होगा जब आपकी कट ऑफ लिस्ट में नाम आएगा। पीजीएटी का जो हॉस्टल के अलॉटमेंट है दिवाली की छुट्टी के बाद ही इसका प्रोसेस होगा, यानी कि 15 नवंबर के पहले पहले आपको हॉस्टल मिल जाएगा। ये तो बहुत डिले हो रहा है, इसमें इतना डिले होना भी नहीं चाहिए क्योंकि छः महीने अलॉट करके पूरी फीस लेंगे आपसे। तो दिवाली की छुट्टी के बाद 15 नवंबर के पहले पहले आपको छात्रावास का आवंटन हो जाएगा। और किन बच्चों को हॉस्टल मिलेगा ये भी बहुत बड़ी चुनौती है। तो इसमें सीटें बहुत सीमित हैं, यानी कि सीटें बहुत सीमित हैं। जो अपने कोर्स के टॉपर बच्चे होंगे उन्हीं को हॉस्टल मिलेगा, जो कोर्स के टॉपर बच्चे होंगे उन्हीं को हॉस्टल मिलेगा, यानी कि अंडर 10, अंडर 5 रैंक, बहुत सारे कोर्सेज में सिर्फ एक ही बच्चे को मिलेगा जिनमें 50-50 सीटें हैं। तो इस वजह से जो टॉपर हुए हैं उन्हीं को हॉस्टल मिलने के चांस हैं। एक डिपार्टमेंट से 10 से 15 लोगों को, क्योंकि 62 कोर्स हैं, 62 कोर्स हैं allahabaduniversity की पीजीएटी में, तो अगर तीन तीन चार चार अलॉट करेंगे तो सीट ही नहीं है। इस बार दो छात्रावास भले नए आए हैं, श्याम जी कृष्ण छात्रावास, हिंदू छात्रावास भी अलॉट होगा, और इसके बाद गार्गी छात्रावास जो कि लड़कियों के लिए वो अलॉटमेंट होगा। तो पीजी के हॉस्टल की जो लिस्ट है वो 15 नवंबर तक आने की संभावना है। अगर हम यूजी वालों की बात करें तो सरोजनी नायडू छात्रावास की सूचना जारी हुई है कि हॉस्टल की लिस्ट आ गई है, 20 लड़कियों का नाम हॉस्टल की लिस्ट में आया है, लेकिन अभी ये लिस्ट पब्लिक डोमेन पे जारी नहीं की गई है। ये लिस्ट पब्लिक डोमेन पे मंडे को जारी की जाएगी। और इसी के साथ साथ शताब्दी गर्ल्स हॉस्टल और इसके बाद फिर है दूसरा हॉस्टल क्या है, पीडी यानी प्रियदर्शनी गर्ल्स हॉस्टल की भी लिस्ट आएगी मंडे ट्यूसडे तक। इसके बाद फिर हो जाएगी क्या छुट्टी, किसकी, दीपावली की, तो आप लोग चले जाएँगे घर अपने। लेकिन अभी 3 दिन कैंपस आपका खुला है। 3 दिन कैंपस खुला होने का मतलब ये है मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे में हो सकता है 3 दिन में आपकी कट ऑफ इस वुमेन्स हॉस्टल की आ जाए। इसके बाद फिर अभी कल्पना चावला और महादेवी वर्मा की कट ऑफ आ चुकी है, उसकी भी सीटें अब खत्म है। बहुत ज़्यादा सीटें इस समय हॉस्टल में खाली नहीं है क्योंकि पीजी का भी अलॉटमेंट करना है, यूजी वालों को भी एडजस्ट करना है, तो सबसे बड़ी चुनौती यहाँ पर उनके लिए यही है।
तो इसकी कट ऑफ आ जाएगी और आपको इसके लिए परेशान नहीं होना है। टेलीग्राम पे अगर आप जुड़े हैं तो आपको सूचना मिल जाएगी। इसके बाद बात करते हैं बॉयज हॉस्टल की, तो केपीयूसी की सेकंड लिस्ट आ गई है। इसके बाद लगातार कट ऑफ आ रही है, बाकी सीटें अब बॉयज हॉस्टल में भी पूरी तरीके से फुल होने वाली हैं यूजी कोर्स के लिए। ये पूरी सूचना थी, ये पूरी जानकारी थी पूरे हॉस्टल के पूरे प्रोसेस पे। तो जिन जिन लोगों का हॉस्टल, जिनको सीटें कम हैं तो ज़्यादा लोगों को हॉस्टल नहीं मिलेगा, तो दिल छोटा मत करिएगा। जो हॉस्टल नहीं मिलेगा उनको वो बाहर ले लें। पहली कट ऑफ, दूसरी कट ऑफ में जिनका एडमिशन हुआ है you are category में, वो सारे कैटेगरी के बच्चे एडमिशन उसमें लिए हैं, तो उन्हीं को छात्रावास मिलने की संभावना है। तो पूरी सूचना थी, पूरी जानकारी थी, ये हॉस्टल कब अलॉट होगा, कैसे।